जल ही जीवन है ये बात सब ही जानते हैं बावजिदिस के हर और पानी की बरबादी हो रही है जल सनरक्षन को लेकर सरकार अपनी और से हर संभव कोशिश कर रही है लेकिन सिर्फ सरकारे सिस्टम से ही सब कुछ ठीक नहीं होगा हम सब को जल सनरक्षन के लिए आगे आना होगा और हम भदोही के लाल गोविंद यादव से प्रेड़ना ले सकते हैं जल सनरक्षन के मर्शाल जला कर भदोही से महरास्ट पहुच चुके हैं तब से खास बात तो ये है कि गोविंद ने अपनी पूरी यात्रा साइकल चला कर पूरी की जल बचाओ अभ्यान के तहट आम लोगों को जागरू करने के लिए निकले भदोही के हरियप और निवासी गोविंद यादब का ज़स्वा देखने लाइक है वो मिर्जबपुर से गंगा जल लेकर मुंबई में लालबा के राज़ा के लिए साइकल यात्रा से निकले हैं महरास्ट पहुँचते ही किसी ने उनका वीडियो बना कर सोचल मीडिया पर अपलोट कर दिया जिसके बाद गोविंद की वीडियो जम कर वाइरल हो रही है और लोग जल बचाने को लेकर उनके प्रयासों की तारिफ भी कर रही है आप भी सुनिए क्या कहना है गोविंद यादव का तरह से लोग जल की बरबादी कर रहा है यादी भविस में जल को समय रहते ना कंट्रोल किया गया तो इस समय लीजी आने वाले समय में जल के लिए बिस सिवध हो सकता है यहां तक कि जो कमपनियां 20 से 30 रुपाय लीटर बिस लरी पानी बेच रही है वह इसका फाइदा उठा करके तीन से 400 रुपाय लीटर बेचेंगी और हमारे देश की सरकाल दीजल पेट्रोल से मांगा पानी बेचेंगी इजी को हम मद दिना चर रखते हुए साइकल से बधोई जीले से निकल करके वांबे साइकल आत्रा कर रहा है हमारा नाम गोविन यादव है मारे पीता जी नाम राम दुनियादव है हम चाहते है लोग ज्यादा ज्यादव इस से बेचिए देखिए यह सार अपना यूपी स पंदरा अगस्त को साइकल से जल बचाओ अभ्यान पर निकले गोविन यादव लाल बाग की राजा को गंगा जल चड़ाएंगे गोविन्द साइकल पर ते रंगा जंडा लगा कर अपनी यात्रा पर निकले हैं और वो बीच बीच में रुक कर लोगों को जल बचाने का संदेश दे रही हैं दरसल वो दिन दूर नहीं जब पूरी दुनिया जल संकर से परिशान होगी और लोगों के पास पीने के लिए साफ पानी भी नहीं होगा ऐसे में मूदी सरकार भी जल संरक्षन को लेकर जल शक्ती अभियान चला रही है ताकि आने वाले परिशानी से पहले ही उसका कुछ हद तक हल किया जा सके उमीद है कि गोविंद यादव की यात्रा सफल रहेगी और लोग उन से पेरणा लेकर जल बचाएंगे पंजाब के सी टीवी के लिए भदोही से महेश जैस्वाल की रिपोर्ट